नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए बताएंगे कि जिन स्टूडेंटों का वेटनरी में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा या जिनके मार्क्स बहुत कम है, उनको फ्यूचर में क्या प्लानिंग करनी चाहिए। आपको दोस्तों कम मार्क्स आ गए, आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। एक साल पहले मैंने भी दोस्तों तीन से चार साल का ड्रॉप लिया था, मेरा भी वेटनरी में सिलेक्शन नहीं हो पाया, तो मैंने कैसे अपने आप को संभाला और क्या डिसीजन क्या डिसीजन अपनी लाइफ में लिया, इस प्रकार की तमाम जानकारी पाने के लिए दोस्तों वीडियो बड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन आपको बहुत ही उपयुक्त होगी और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाएगी। तो दोस्तों देखिए वीडियो आप अंत तक, जिससे कि आपको हर तरीके का डाउट मिल सके। जैसा कि दोस्तों आप जानते हो, टोटल चौदह हज़ार के समथिंग स्टूडेंटों ने पेपर दिया है और वहीं बात करते हैं सीटों की, तो दोस्तों टोटल सीट दो सौ सोलह हैं, जिनमें से छियानवे गवर्नमेंट सीटें, वहीं बात करते हैं एक सौ बीस पेमेंट सीटें। अब दोस्तों आप देख सकते हो, अब इन सीटों को भी अगर अपन कैटेगरी वाइज बांटते हैं तो दोस्तों बहुत कम सीटें हो जाती हैं। जैसे जनरल की पैंतालीस सीटें दोस्तों रेगुलर में, वहीं ओबीसी की बीस सीटें, एमबीसी की चार सीटें, एससी की सोलह सीटें, एसटी की सात सीटें, एसटीए की चार सीटें। तो दोस्तों बहुत कम सीटें। अब कई स्टूडेंटों के मेरे पास पर डे हंड्रेड प्लस फ़ोन आते हैं कि सर क्या करें। अब मैं उनको समझाते समझाते थक गया कि आपको घबराना नहीं है, इसलिए मैंने एक वीडियो इसी पे बनवा दी, क्योंकि मैं हर स्टूडेंट से दोस्तों इतनी बात नहीं कर सकता, मेरे पास और भी काम है। अब दोस्तों आप ये मान लो आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट दो से सोलह स्टूडेंट अगर काट दें, उसके अलावा जितने भी तेरह साढ़े तेरह हज़ार स्टूडेंट उनका सिलेक्शन नहीं होगा। अब मैं आपको कुछ क्राइटेरिया बताता हूँ कि आपको क्या करना है। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि अभी से आप अगर ड्रॉप लेना चाहते हैं और अगर आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस है कि नेक्स्ट ईयर इतने नंबर लेके आ जाता हूं, तो आप काउंसलिंग के चक्कर में बिल्कुल ना पड़ें, क्योंकि इसकी काउंसलिंग एक दो महीने लंबी चलेगी, दीपावली निकल जाएगी, फिर ऐसे टाइम निकल जाएगा, तो आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं बचेगा। तो काउंसलिंग में ज़्यादा ना जुड़े, अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो अभी से तैयारी में जुट जाएँ। ये दोस्तों पहला रास्ता हो गया। अब दोस्तों दूसरी बात ये कि अब आपको ऐसा कि वेटनरी में लोग तभी आते हैं जब उनको MBBS में नहीं मिल पाता। अब मैं आपको थोड़ा सा MBBS की तरफ डाइवर्ट करता हूं। देखो दोस्तों, वेटनरी में आपको पेमेंट शीट का खर्चा ढाई लाख रुपए तक पहुंच ही जाएगा, प्लस एक साल रहने का लगभग आपको साठ से सत्तर तो तीन सवा तीन लाख रुपए तक पहुंच जाएगा। तो इस ये बड़ा कॉस्टली है। तो आपको रेगुलर सीट मिले तो, तो करें, अगर पेमेंट सीट मिल रही है तो अगर आप अपनी फाइनेंशियल कंडीशन देख लें, मिल जाती है फिर भी कोई नुकसान नहीं है अगर आप पेमेंट पे करते हैं। लेकिन जिनका बिल्कुल नहीं हो रहा उनको एक बार मैं बता देता हूँ, आपके मेडिकल में दोस्तों मैक्सिमम मैक्सिमम इतने नंबर तो होंगे, आप नीट में क्वालिफाइड होगे। अब इसमें भी दो कंडीशन है, आपको मेडिकल में अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बात करते हैं दोस्तों प्राइवेट कॉलेज की। प्राइवेट कॉलेज में दोस्तों मिनिमम से मिनिमम मेरे पिछली बार काफ़ी अच्छे नंबर थे, उसके बावजूद भी मुझे साठ से सत्तर लाख रुपए तक का मेडिकल कॉलेज मिला था। मैंने अट्ठारह स्टेटों की काउंसलिंग कराई थी, इससे कम नहीं मिला। और दोस्तों बिल्कुल आपको निचोड़ देंगे वो, इतना पैसा, इतनी षड्यंत्र रच रहे हैं आजकल प्राइवेट मेडिकल कॉलेज एक माफिया बन चुका है। तो आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में नहीं जाना चाहते तो दोस्तों मैं एक उपयुक्त तरीका बता देता हूँ। मैंने अपनी लाइफ में चार ड्रॉप लिए हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छे नंबर आए, लेकिन इतने भी अच्छे नहीं आए कि मुझे गवर्नमेंट सीट मिल जाए, इतने भी कम नहीं थे कि ज़्यादा गंदे हों, लेकिन नंबर मेरे ठीक थे। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों पिछले साल क्या हुआ कि नीट एमसीआई को अभी एक नई अपडेट आई थी सुप्रीम कोर्ट की कि उन्होंने एमसीआई, अब क्या है कि कुछ पैसे वाले लोग इतने होते हैं कि जैसे किसी का एमपी, एमएलए, बिजनेसमैनों के लड़के जिनके नीट में नंबर 130, 40, 50, 60 क्वालिफाइड हो जाते हैं, उनको एक करोड़, सवा करोड़, 80 लाख, 90 लाख में भी एक कॉलेज दिला देते हैं। अब क्या है वो एमबीबीएस, एक बार दोस्तों ये कि अगर आप कॉलेज में घुस जाते हो फिर आपकी डिग्री हो जाती है, चाहे वो एवरेज लड़का हो, चाहे वीक हो, चाहे इंटेलिजेंट हो, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो क्या आप क्या 170 नंबर का लड़का इंडिया से एमबीबीएस करेगा, उसको एमसीआई देना पड़ता नहीं, डायरेक्ट पोस्टिंग हो जाती है, तो उसको नॉलेज नहीं है। तो इसी बात को पिछली बार सुप्रीम कोर्ट ने इस पर जब बैन लगाया या कुछ ऐसा सिस्टम लिया तो उन्होंने एमसीआई का पेपर सबके लिए कर दिया कि इंडिया वालों को भी देना पड़ेगा और जो बाहर से अब्रॉड से एमबीबीएस करके आएंगे उनको भी देना पड़ेगा। तो दोस्तों जब मेरा सिलेक्शन वेटनरी में भी नहीं हो पाया, ना प्राइवेट सीट इतना कॉस्ट लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना अपन एमबीबीएस कर ही लेते हैं। तो दोस्तों मैंने तो अपना ये डिसीजन लिया कि 20 से 22 लाख रुपए में अगर आपकी एमबीबीएस हो रही है तो फिर तो कोई नुकसान है नहीं, क्योंकि दोस्तों 20-22 लाख रुपए में इतनी महंगाई हो चुकी, कुछ नहीं आता। इसके अलावा मैंने तो दोस्तों अपना डिसीजन ले लिया। अगर आप अपना साल ख़राब नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अगर दोस्तों आपका वेटनरी में सिलेक्शन नहीं हो रहा, जो मेरी वीडियो देख रहे हैं ये भी मानता हूँ कि आपके नीट में भी ज़्यादा अच्छे नंबर नहीं है। अगर आप एक दो साल ड्रॉप भी ले लोगे तो भी ये नहीं कि आप गवर्नमेंट सीट निकाल दो। अगर हाँ ऐसी बात नहीं, नहीं निकाल सकते, निकाल भी सकते हैं अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है और आपका अपने ऊपर पूरा विश्वास है। पर मुझे लगता नहीं दोस्तों ज़्यादा लोगों की निकली नहीं, ऐसे चार पांच लोग ही होते हैं। तो आप बिल्कुल समय मत वेस्ट कीजिए। और दोस्तों ये सोच रहे हो कि ये वीडियो मैंने अपने लिए बनाई है कि मैं प्रमोशन करना चाह रहा हूँ अपना, मैं कोई दलाल या एजेंट ऐसा कुछ नहीं है ना। मैं ये कहूँगा आप मेरे थ्रू एडमिशन कराओ ये। हालांकि मैंने दोस्तों अपना नंबर स्क्रीन पर दे रखा है, मैं आपको थोड़ा गाइडेंस कर सकता हूँ कि आप कहाँ जाओ कहाँ नहीं जाओ, कौन सी कंट्री अच्छी है, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि मेरे से जुड़ो या जो भी आपको अच्छा लगे दोस्तों, ये तो अपनी अपनी मन की मर्जी है। तो दोस्तों मैंने पहली साल मेरा ज़रूर साढ़े सात के लगभग खर्चा आ गया। मैंने फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर ली कजाकिस्तान से, जो कि बहुत शानदार कॉलेज है। भले ही दोस्तों पैसे आपको सुनने में ज़्यादा लग रहे होंगे, ज़्यादा पैसे साढ़े सात लाख रुपए, लेकिन दोस्तों कॉलेज नंबर वन है। कई बार ऐसा हो जाता है कि अपन पैसे देने के बाद चीज़ भी अच्छी नहीं मिल पाती, पैसे देने के बाद मन संतुष्ट है। और मैं तो दोस्तों स्टूडेंट हूँ जो आपको ग्राउंड रिपोर्ट बता रहा हूँ, कोई एजेंट भी नहीं हूँ कि बड़ा चढ़ा के बता रहा हूँ। इतना मस्त हुआ। अब सेकंड ईयर लॉकडाउन में सेकंड ईयर स्टार्ट हो गई, सेकंड ईयर के फर्स्ट मिड टर्म भी खत्म होने वाले हैं। लॉकडाउन लॉकडाउन में मेरी शायद सेकंड ईयर भी हो जाए फरवरी तक। तो दोस्तों इतना अच्छा सिस्टम है, मत हतोत्साहित हो आप, मत निराश हो। विदेश जाना एक अपने आप में ऐसा समझा जा रहा है जैसे कोई अपराध है, बिल्कुल कुछ नहीं है। अभी कुछ दिन पहले 25 अक्टूबर को दोस्तों एमसीआई को परमानेंट बैन कर दिया है और एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन चालू कर दिया है। अब नेक्स्ट कर दिया है। पाँच साल बाद 2023 से या 2022 से हर स्टूडेंट को नेक्स्ट का एग्जाम देना पड़ेगा, चाहे वो एम्स दिल्ली से हो, केजी मेडिकल कॉलेज यूपी से हो या कोई भी कॉलेज हो, मौलाना आज़ाद हो, एसएमएस हो, कोई भी कॉलेज हो, आपको नेक्स्ट देना पड़ेगा। अब दोस्तों इसमें ये कंडीशन है, अगर विदेश से एमबीबीएस करने वाला लड़का फर्स्ट अटेम्प्ट में एमसीआई नेक्स्ट का एग्जाम पास कर देता है और यहाँ एम्स का टॉपर पे अगर एमसीआई पास नहीं होती है ना, तो मैं कह रहा हूँ विदेश से एमबीबीएस करने वाला लड़का अच्छा है। अब थोड़ा सा वहाँ के बारे में बता देता हूँ। वहाँ सब कुछ सिस्टम बढ़िया है, सारे लेक्चर आ रहे हैं। फर्स्ट फर्स्ट सेमेस्टर में ज़रूर वहाँ की लोकल सब्जेक्ट पढ़ाई जाती हैं, इसके अलावा मेन सब्जेक्ट की एक दो क्लास लगती है। सेकंड सेमेस्टर से एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बिल्कुल एमबीबीएस की फील आएगी और ऑनलाइन क्लासें लगती हैं। और दोस्तों आजकल तो सोशल मीडिया इतनी एक्टिव हो गई कि अगर कोई स्टूडेंट में खुद में पढ़ने की ललक है ना, तो उसको कोई नहीं रोक सकता। इतने लोग ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं आपको बीस बीस तीस तीस पचास पचास डॉलर में एक एक साल के लिए स्कॉलरशिप और जन क्या क्या मिल रही है अगर आप पढ़ना चाहते हो तो। मैं हर स्टूडेंट को यही बातें समझाना चाह रहा हूँ कि अब आप टाइम वेस्ट मत करो, सब कुछ गवर्नमेंट ने सेम कर दिया है। अगर आप चाहना विदेश जाना चाहते हो तो जा सकते हो, कोई समस्या नहीं है। वहाँ का इतना अच्छा एनवायरनमेंट है, इतना अच्छा सिस्टम है, बिल्कुल कजाकिस्तान सुनने में इतनी, या कोई भी कंट्री जो आपको अच्छा लगे, मैं कोई सजेस्ट नहीं करना चाह रहा ये कंट्री आप कर सकते हो। और दूसरी बात यह कि यहाँ प्राइवेट कॉलेजों में सत्तर से अस्सी लाख रुपए देंगे। आप देखो, एक अपन एक दुकान पे जाते हैं सिटी मॉल में या कोई अच्छे से मॉल में, वहाँ अपनी कटिंग होती है डेढ़ हज़ार की, पंद्रह सौ, आठ सौ रुपये की। आप एक नॉर्मल दुकान में चले जाओ, डेढ़ सौ रुपये में बढ़िया कटिंग हो जाती है। तो अपना को बस एक कटिंग करानी है, केवल डिग्री लेनी है, उसके बाद तो प्रैक्टिस प्रैक्टिस ऑटोमेटिक हो जाएगी। दोस्तों आज के ज़माने में डिग्री की वैल्यू है, उसके बाद नॉलेज। अगर आपके पास नॉलेज ही नॉलेज है, डिग्री नहीं तो कुछ नहीं है। आपको बीस से बाईस लाख रुपए में डिग्री मिल रही है, समस्या कुछ नहीं है। तो इसलिए आपको कहीं गवर्नमेंट सीट मिल जाए तो लग जाए। अगर आप ड्रॉप ले सकते हो कि मैं हाँ ड्रॉप लेके इतना कॉन्फिडेंट हूँ कि अगले साल गवर्नमेंट सीट निकाल देता हूँ तो है अलग, वरना समय मत वेस्ट करो। डी फार्मेसी, आयुर्वेद, वेटनरी का भी पेमेंट सीट या जो भी प्राइवेट सीट है, जैसे कि कई कॉलेज हैं, इनका दूसरा नाम बेरोजगारी है। बेरोजगारी पाँच साल करने के बाद भी फिर या बीएससी वगैरह नर्सिंग जिसमें भी जाओ कुछ नहीं है। बाईस लाख रुपए में एमबीबीएस, इससे सस्ता सौदा मैंने तो अपनी लाइफ में देखा नहीं। और दोस्तों मैं बता रहा हूँ, मेरी फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गई है, मुझे इतनी नॉलेज हो गई है कि मैं यहाँ के गवर्नमेंट कॉलेज से जो एमबीबीएस कर रहे हैं ना, उनको टक्कर दे सकता हूँ पढ़ाई के लेवल पर, इतना ज्ञान हो चुका है। तो मैंने अपना स्क्रीन पर नंबर दे रखा है दोस्तों, मैं आपको थोड़ा सा गाइडलाइन और डायरेक्शन बता सकता हूँ कि कैसे जाना है, कैसे एडमिशन होगा, वीज़ा पासपोर्ट का सिस्टम क्या है। मत काउंसलिंगों में कई स्टेटों में ऐसी काउंसलिंग है, आपको दो दो लाख रुपए एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, सिक्योरिटी में आपका नंबर आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो आपको फिर वो पैसे वापस नहीं मिलते, बड़े लफड़े। अगर आप एवरेज नंबर है ना साढ़े चार सौ से अगर आपके नंबर कम है नीट में, तो मैं ये कह रहा हूँ काउंसलिंग ही मत कराना अगर आप ओबीसी और जनरल के बच्चे हो तो। इसके अलावा बेफा बेफजूली बात है। और दोस्तों मैं खुद स्टूडेंट हूँ, स्टूडेंट के अकॉर्डिंग जो मेरे से इन्फॉर्मेशन थी, अभी देखो मैंने ये हर बच्चे को मैं समझा समझा के थक गया, क्यों पागल हो रहे हो, इतना बढ़िया सौदा है, विदेश से एमबीबीएस करने में कोई बुराई नहीं है, बस आपको लग जाओ चले जाओ भाई, मान लो बात। और मैं ये भी नहीं करा कि मेरे कॉलेज में आओ या मेरे से जुड़ो, जो कॉलेज आपको चाहे चाइना मत जाना दोस्तों, चाइना का माहौल खराब है, रसिया, यूक्रेन, फिलीपींस, जॉर्जिया, इतनी अच्छी कंट्री है। आपको बस मैं पाँच साल मेहनत करो, फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं सेकंड में आप नेक्स्ट का एग्जाम निकाल दो, आप बिल्कुल हुबहूब इन डॉक्टरों की तरह आप में एक परसेंट की रत्ती भर की कमी नहीं होगी। और दोस्तों बीस बाईस लाख रुपए, फिर मैं कह रहा हूँ कोई ज़्यादा नहीं है, ज़िंदगी का डिसीजन दुनिया का हर बायो का स्टूडेंट डॉक्टर बन सकता है, बशर्ते उसको सही टाइम पे सही डिसीजन लेना है। और दोस्तों कोई भी आपको सब्जेक्ट है तो आप नंबर पे व्हाट्सएप कर दो, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, मैं थोड़ा सा आपको सजेस्ट कर दूंगा। और दोस्तों अगली वीडियो में जो भी मेरे से होगी इन्फॉर्मेशन मैं बताता रहूँगा, आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए। आज के लिए इतना ही।